श्री मद्वाल मी की रामायन, युद्ध कांड, अध्याय पांच, श्री राम का सीता के लिए शोक और विलाप, नील ने, जिसकी विधिवत रक्षा की व्यवस्था की गई थी, उस परम सावधान वानर सेना को समुद्ध के उत्तर तट पर अच्छे धंग से ठहराया, मैंद और द्विविद, ये दो प्रमुख वानर वीर उस सेना की रक्षा के लिए सब और विचरते रहते थे, समुद्ध के किनारे सेना का पड़ाव पर जाने पर श्री राम चंद्र जी ने अपने पास बैठे हुए लक्षमन की और देखकर कहा, सुमित्रानंदन, कहा जाता है कि शोक बीठते हुए समय के साथ स्वयम भी दूर हो जाता है, परन्तु मेरा शोक तो अपनी प्रानवल लभा को न देखने के कारण दिनों दिन बढ़ रहा है, मुझे इस बात का दू, ख नहीं है कि मेरी प्रिया मुझसे दूर है, उसका अफरन हुआ, इसका भी दू, ख नहीं है, मैं तो बारम बार इसलिए शोक में दूबा रहता हूँ कि उसके जीवित रहने के लिए जो अवधी नियत कर दी गई है, वो शीगरता पूर्वग बीत हवा, तुम वहां बह, जहां मेरी प्रानवल लभा है, उसका स्पर्श करके मेरा भी स्पर्श कर, उस दशा में तुझ से जो मेरे अंगों का स्पर्श होगा, वो चंद्रमा से होने वाले दृष्टि सयोग की भान्ती मेरे सारे संताप को दूर करने वाला और आहलाद जनक ह अफरन होते समय मेरी प्यारी सीताने जो मुझे हानात कहकर पुकारा था, वो पिये हुए उदस्थित विश्की भाती मेरे सारे अंगों को दगधकिये देता है। इस तरह जल में शयन करने पर ये प्रज्वलित प्रेमागनी मुझे दगध नहीं कर सकेगी। मैं और वववामोरू सीता एक ही भूत लपस होते हैं। प्रियत्मा के सयोग की इच्छा रखने वाले मुझ विरही के लिए इतना ही बहुत है। इतने से भी मैं जीवित रह सकता हूँ। जैसे जल से भरी हुई क्यारी के संपर्क से बिना जलकी क्यारी का धान भी जीवित रहता है। सूखता नहीं है। उसी प्रकार मैं जो ये सुनता हूँ की सीता अभी जीवित है। इसी से जी रहा हूँ। कब वो समय आएगा, जब शत्रूओं को परास्त करके मैं सम्रिधिशालिनी राजलक्ष्मी के समान कमल में अनी सुमध्यमा सीता को देखूंगा। जैसे रोगी रसायन का पान करता है, उसी प्रकार मैं कब सुन्दर दातों और बिम्ब सद्रिश मनोहर ओठों से युक्त सीता के प्रफुलकमल जैसे मुखकों कुछ उपर उठा कर चुमूंगा। मेरा आलिंगन करती हुई प्रिया सीता के वे परस पर सटे हुए, तालफल के समान गोल और मोटे दोनों स्तन कब कीचित कमपन के साथ मेरा स्पर्श करेंगे। कजरारे नेत्र प्रांत वाली वसती साधवी सीता, जिसका मैं ही नाथ हूँ, आज अनाथ की भाती राक्षसों के बीच में पढ़कर निश्चे ही कोई रक्षक नहीं पा रही होगी। राजा जनक की पुत्री, महाराज दश्रत की पुत्रवधु और मेरी प्रियत्मा सीता राक्षसियों के बीच में कैसे सोती होगी। वो समय कब आएगा, जबकि सीता मेरे द्वारा उन दुर्धर्श राक्षसों का विनाश करके उसी प्रकार अपना उध्धार करेगी, जैसे शरत काल में चंद्रलेखा काले बादलों का निवारन करके उनके आवरन से मुक्त हो जाती है। स्वभावसे ही दुबले पतले शरीर वाली सीता विप्रीत देश काल में पढ़ जाने के कारण निश्चे ही शोक और उपवास करके और भी दुर्बल हो गई होगी। मैं राक्षसराज रावन की छाती में अपने साइकों को धसा कर अपने मानसिक शोक का निराकरण करके कब सीता का शोक दूर करूंगा। देव कन्या के समान सुन्दरी मेरी सती साधवी सीता कब उतकंथा पूर्वक मेरे गले से लगकर अपने नेत्रों से आनंद के आसु बहाएगी। ऐसा समय कब आएगा, जब मैं मिथिलेश कुमारी के वियोग से होने वाले इस भयंकर शोक को मलिन वस्त की भाती से सत्याग दूँगा। बुद्धिमान श्रीराम चंद्रजी वहाँ इस प्रकार विलाप कर ही रहे थे कि दिन का अंत होने के कारण मंद किरनों वाले सूर्यदेव अस्ताचल को जा पहुँचे। उस समय लक्षमन के धैर्य बधाने पर शोक से व्याकुल हुए श्रीराम ने कमलने अनी सीता का चिंतन करते हुए संध्योपास ना की।